हेलो गाइस, मेरा नाम अनूप है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Anup guptaa. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि CLS होता क्या है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों CLS की फुल फॉर्म होती है Cumulative Layout Shift. यह WebCoreVital का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप अपनी वेबसाइट की रैंकिंग को इंप्रूव करना चाहते हैं तो आपको WebCoreVital के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, जिसके अंदर CLS भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ कि CLS होता क्या है। तो CLS को समझने के लिए मैं किसी भी एक वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं ब्लॉगिंग डालता हूँ और ब्लॉगिंग डालने के बाद हम पहली वेबसाइट को ही यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। जैसे मैंने इस वेबसाइट को ओपन किया तो अब देखिए इसका जो व्हाट इज ब्लॉगिंग यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। अब कुछ सेकंड्स के बाद क्या हो गया, व्हाट इज ब्लॉगिंग यहाँ पर शो कर रहा था, अब यहाँ पर मूव हो चुका है। तो इसे हम बोलते हैं CLS। इसका मतलब क्या है कि आपकी वेबसाइट की इमेजेस, टेक्स्ट या कुछ भी उसका एकदम से शिफ्ट हो जाना, वो कहलाता है Cumulative Layout Shift, ठीक है। अब बात आती है कि आपकी वेबसाइट का CLS कितना होना चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू गूगल आपकी वेबसाइट का CLS 0.1 सेकंड होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, जैसे कोई बंदा आपकी वेबसाइट को ओपन करता है तो 0.1 सेकंड के अंदर ही आपकी वेबसाइट की ये मूवमेंट हो जानी चाहिए। अगर इसके बाद मूवमेंट होती है तो आपकी वेबसाइट का CLS खराब होता है। अब बात आती है कि आप किस प्रकार किसी वेबसाइट के CLS को जांच सकते हैं। तो उसके लिए आप पेज स्पीड इनसाइट का टूल का यूज कर सकते हैं। तो आपको गूगल के ऊपर टाइप करना है पेज स्पीड इनसाइट। देन उसके बाद अगर आप अपनी वेबसाइट का CLS को परखना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है, देन एनालाइज के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको अपनी वेबसाइट का CLS के बारे में कंप्लीट नॉलेज हो जाएगी कि आपकी वेबसाइट का CLS अच्छा है या खराब है, ठीक है। तो कुछ सेकंड में ही लोड हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको अपनी वेबसाइट का CLS के बारे में अच्छे से बता देता हूँ। सो गाइज यहाँ पर पूरी प्रोसेसिंग हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Cumulative Layout Shift जो कितना 0.078 सेकंड्स, इसका मतलब क्या है, काफ़ी ज़्यादा सही है। अगर ये ग्रीन में आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, आपकी वेबसाइट का CLS काफ़ी ज़्यादा सही है, ठीक है। अगर आपका ये इस वाले कलर में या फिर रेड कलर में आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, आपकी वेबसाइट का CLS क्या है, काफ़ी ज़्यादा खराब है, आपको उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अब बात आती है कि आप अपनी वेबसाइट के CLS को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो अपनी वेबसाइट के CLS को इंप्रूव करने के लिए आपको हमेशा अपनी इमेजेस और अपना जो फॉन्ट है उसके ऊपर ध्यान देना है। तो पहले हम बात करते हैं इमेजेस की। तो आपको हमेशा क्या करना है, वेल ऑप्टिमाइज इमेज का ही यूज़ करना है, ठीक है। आपकी इमेज का साइज 640 इंटू में 360 का होना चाहिए। आपकी इमेज प्रॉपरली कंप्रेस्ड होनी चाहिए और आपकी इमेज थोड़ी स्टैटिक होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है, जैसे कोई बंदा आपकी वेबसाइट को ओपन करता है तो आपकी इमेज एकदम से मूव ना करे, ठीक है। इस प्रकार की आपकी इमेज होनी चाहिए। तो उसके लिए आप सीडीएन के भी उपयोग कर सकते हैं, ताकि कोई बंदा अगर मान लो आपकी वेबसाइट को ओपन करता है तो सीडीएन इमेज सीडीएन की मदद से आपका जो इमेज है फटाफट से लोड हो जाएगा। इससे भी क्या होगा, आपकी वेबसाइट का CLS इंप्रूव हो जाएगा। देन ये तो हो गया हमारा पहला पॉइंट, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट होता है आपका फॉन्ट, ठीक है गाइस। फॉर एग्जांपल किसी बंदे ने जैसे इस वेबसाइट को ओपन किया है तो उस दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले फॉन्ट विजुअल हुआ है और फॉन्ट ही यहाँ से यहाँ पर मूव हुआ है, है ना। तो आपको हमेशा इस प्रकार का फॉन्ट यूज करना चाहिए जो ईजिली लोड हो जाए, इसको लोड होने में ज़्यादा समय ना लगे, क्योंकि जितना ज़्यादा उसको लोड होने में समय लगेगा उतना ही क्या हो जाएगा, वो लेट लेट क्या होगा, उसकी मूवमेंट होगी, ठीक है। जितनी फास्टली वो लोड हो जाएगा उतनी फास्टली क्या हो जाएगी, वो अपनी पोजीशन को रिडिफाइन कर लेगा। तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए, हमेशा अपनी इमेजेस और फॉन्ट के ऊपर फोकस करना चाहिए। अगर आप अपनी वेबसाइट की इमेजेस और फॉन्ट को इंप्रूव कर देते हैं तो आपकी वेबसाइट का Cumulative Layout Shift वो इंप्रूव हो जाएगा। नाम ही यहाँ पर सजेस्ट कर रहा है Cumulative Layout Shift, मतलब लेआउट के अंदर जो शिफ्टिंग हो रही है उसे हम क्या बोलते हैं, CLS। ठीक है गाइस, और WebCoreVital के अंदर आपको तीन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। एक तो क्या करना है, एफसीपी के ऊपर, देन एलसीपी के ऊपर, देन CLS के ऊपर। अगर आप इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस कर लेते हैं तो आपकी वेबसाइट की रैंकिंग ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि इस समय गूगल ने स्पीड को ही इंडेक्सिंग का एक मेन इंडेक्सिंग का रैंकिंग फैक्टर बताया है। सो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें, बस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।